गाइस अगर आप अपना जो paytm wallet है उसे बिना किसी डॉक्यूमेंट के यहाँ पे एक्टिव करना चाहते हो, इस वीडियो के अंदर में गाइस मैं आपको यहाँ पे एक ऐसी ट्रिक देने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपना जो paytm wallet है उसे एक्टिव कर पाओगे, then उससे यहाँ पे ट्रांजैक्शन भी कर पाओगे गाइस। तो इस वीडियो में बस आप बने रहिए। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस यहाँ पे जो paytm wallet active करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि यहाँ पे जो paytm wallet यहाँ पे एक्टिव करोगे उसे हम यहाँ पे एक paytm wallet active करने के तौर पे यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे उसे हम paytm wallet भी कह सकते हैं, then उसे यहाँ पे हम मिनी kyc भी उसे कह सकते हैं। तो यानी कि आपकी जो मिनी kyc है वो हमें कंप्लीट करनी होती है, then तब जाके हमारा जो paytm wallet है वो यहाँ पे चालू होता है। तो उसमें यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप बिना डॉक्यूमेंट के यहाँ पे उसे यहाँ पे तरीके से यहाँ पे जो paytm की मिनी kyc है वो कंप्लीट करोगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको अपना paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। Then उसके बाद में इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल वाला आइकन दिखाई दे रहा है, इस प्रोफाइल वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। Then उसके बाद में आपको नीचे की ओर आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोफाइल सेटिंग्स का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then उसके बाद में यहाँ पर आपकी सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको पहले नंबर पर मिल जाएगा प्रोफाइल वाला ऑप्शन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then उसके बाद में यहाँ पे आपकी जो प्रोफाइल है वो यहाँ पे ओपन हो चुकी है। यहाँ पे आप नाम डाल सकते हो, ईमेल आईडी डाल सकते हो और यहाँ पे अपना फ़ोटो भी यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे इनएक्टिव लिखा रहा है और एक्टिव लिखा रहा है, तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे एक्टिव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then उसके बाद में आपके सामने यहाँ पे ये बोलेगा कि complete your minimum KYC and wallet activate, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन आएंगे। पहला आ गया इस यहाँ पे पासवर्ड का, अगर आपके पास पासवर्ड है तो आप पासवर्ड से यहाँ पे कर सकते हैं। Then दूसरा यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड का है, तीसरा ड्राइविंग लाइसेंस का है और चौथा नरेगा जॉब कार्ड का है। अब इन चारों में से यहाँ पे गाइस आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है और ये आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, फिर भी आप इसकी kyc कर सकते हो। वो कैसे करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये वोटर आईडी कार्ड लिखा रहा है, इस वोटर आईडी कार्ड पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपके सामने वोटर आईडी कार्ड नंबर की बोलेगा और नाम की बोलेगा, तो आपको करना क्या है कि वोटर आईडी कार्ड के जो नंबर है वो यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे, वो नंबर आपको वोटर आईडी कार्ड में डाल देना है। Then यहाँ पर आपका जो नाम है वो यहाँ पे आप डाल देना है। उसके बाद में I am agree पे टिक लगा देना है और then submit button पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपकी वॉलेट की लिमिट गाइस यहाँ पे दस हज़ार रुपये हो चुकी है और आपकी जो paytm wallet है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब आप किसी से भी ट्रांजेक्शन कर सकते हैं।
ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना।